हेलो एवरीवन, दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूं आज के the Hindu newspaper की एनालिसिस में। दोस्तों मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और हमेशा की तरह मैं आपके लिए कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स यहां पे लेके आया हूं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, जहां से आपके एग्जाम में पोटेंशियल क्वेश्चन बन सकता है। देखिए अगर आप अगर आपको आज थोड़ा सा मेरी एनर्जी लो लगे ना तो उसके लिए मैं पहले से आपको सॉरी बोल रहा हूँ, क्योंकि दो तीन बार मुझे आज की रिकॉर्डिंग करनी पड़ी है because there were some technical issues और इसी वजह से आज हमारी एनालिसिस थोड़ा सा डिले भी हो गई है। I hope you understand. चलिए देखिए, न्यूज़पेपर ना एक माइन के जैसा है, कोल माइन होती है, इसके अंदर आपको जाना पड़ता है और पूरे न्यूज़पेपर में से कुछ सिलेक्टेड डायमंड्स आपको अपने लिए निकालने पड़ते हैं और वो काम आपकी तरफ से हम लोग करते हैं। तो आज हम लोग कौन कौन से टॉपिक करने वाले हैं। पहला टॉपिक रहेगा अबाउट Literacy numeracy mission. यह एक मिशन था जिसकी Deadline अभी हम लोगों ने बढ़ा दी है। यह मिशन क्या था, क्या यह Deadline है, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। जीएस पेपर वन से और जीएस पेपर टू दोनों से आपसे यह क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। देखिए एजुकेशन, वीमेन, ओल्ड एज, ये जो टॉपिक वीमेन, इस तरह के जो माइनॉरिटी, ये जो टॉपिक्स होते हैं ना, ये यूपीएससी के फेवरेट टॉपिक्स हैं। यहाँ से रिपीटेड क्वेश्चंस आते हैं साल भर साल भर, ठीक है। तो यहाँ से आपको ध्यान देने वाली जरूरत होती है। अगली जो टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं that would be about Taliban and Afganistan. देखिए अमेरिका से अमेरिका जो है वो अफगानिस्तान से वापस लौट रहा है, अपने सोल्जर्स को वापस बुला रहा है। उसके बाद अफगानिस्तान में क्या सिचुएशन होने वाली है, Taliban का वहाँ पे क्या रोल होगा, पाकिस्तान का, इंडिया का वहाँ पे क्या रोल होगा, उसके बारे में ये थोड़ा सा आज का एक आर्टिकल है। हालांकि आर्टिकल इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं है, लेकिन मैं थोड़ा सा बियॉन्ड इस आर्टिकल आपको यहाँ पे डेफिनेटली इन्फॉर्मेशन दूंगा। जीएस पेपर टू में आईआर के कॉन्सेप्ट का ये यहाँ पे कवर करता है। अगला जो होता है वह चाइना, हमारा पड़ोसी से खबर है। Chinese Space station अपना खुद का स्पेस स्टेशन बना रहा है भाई। तो अभी जो नया कोल्ड वॉर स्टार्ट हुआ है अमेरिका और चाइना के बीच में, उसके बारे में हम थोड़ा सा यहाँ पे इंफॉर्मेशन लेंगे, कैसे ये दोनों कंट्रीज स्पेस में डोमिनेंस के लिए लड़ रही हैं, ठीक है, और फ्यूचर में अपने आप को स्पेस में लीडर दिखाना चाहती हैं, उसके बारे में इसमें बात करेंगे। यूएस इंडिया पार्टनरशिप, अभी अमेरिका के प्रेसिडेंट को, बाइडेन को हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने फोन करके एक बात के लिए कॉन्ग्रेचुलेट किया और ये भी कहा कि ये जो पार्टनरशिप है हम इसको और ज़्यादा स्ट्रोंग करेंगे। तो क्यों कॉन्ग्रेचुलेट किया, ऐसा क्या हुआ था, क्या इशू है, उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो फ्रॉम जी एस पेपर टू। अगली हम लोग बात करेंगे एक्सपोर्ट को लेके। इंडिया का एक्सपोर्ट बढ़ा है डिस्पाइट लॉकडाउन, जो काफ़ी अच्छी खबर है, इसको हम लोग पढ़ेंगे जीएस पेपर थ्री में। अगला जो हमारा था आज का एडिटोरियल वो है Naxalism के ऊपर। Naxalism को हम लोग जो है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म भी बोलते हैं। हमारे जीएस पेपर थ्री में Internal Security के पर्सपेक्टिव से one of the most important topic है भैया Naxalism, ठीक है। एडिटोरियल में कुछ खास नहीं है सच बताऊं तो, लेकिन मैंने इस एडिटोरियल के बियॉन्ड जाके आपके लिए कुछ इंफॉर्मेशन गैदर की है जो आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो सकती है, ठीक है। तो उसके बारे में हम लोग थोड़ा चर्चा करेंगे, आपके पूरा कंप्लीट टॉपिक हो जाएगा, चिंता मत करो आप। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले टॉपिक से। पहला टॉपिक है लिटरेसी न्यूमरेसी। देखिए न्यूमरेसी का मतलब होता है थोड़ा बहुत आपको प्लस माइनस आना चाहिए ना, सब्ट्रैक्ट करना, एडिशन करना, वो सब है। लिटरेसी मतलब हल्का फुल्का आपको पढ़ना आना चाहिए, लिखना आना चाहिए कि ये एक लैंग्वेज आप समझ सको। तो इंडिया में कन्वेंशनली क्या होता है, सरकार की जितनी एजुकेशन पॉलिसी होती है उनका फोकस होता है कि बच्चों को स्कूल में ज़्यादा से ज़्यादा एनरोल करवाया जाए और उनसे टेंथ पास करवाई जाए। क्या क्वालिटी है वो डजेंट मैटर। लेकिन अभी जो नई जो एजुकेशन पॉलिसी आई है, ये सरकार ने एक नया स्कीम चलाया था जिसे कहा जाता है literacy numeracy mission. इसके तहत बच्चों की इंफॉर्मेशन जो है वो, वो जो उनका जो परफॉर्मेंस है वो स्टेज वाइज चेक किया जाएगा। मतलब आपको थर्ड थर्ड स्टैंडर्ड में कितना नॉलेज है, फिफ्थ में कितना नॉलेज है, सेवन्थ में कितना नॉलेज है। अच्छी बात है ना कि हर स्टेज पे हम आपका आपका लेवल चेक करेंगे। इसी को लेके जो ये स्कीम थी literacy numeracy mission, ये की गई थी क्लास थ्री के स्टूडेंट्स के लिए कि तीसरी कक्षा में पढ़ने वाले बच्चे को कितनी नॉलेज है, उसको कितना लिटरेसी है और उसको कितना न्यूमरेसी मतलब प्लस माइनस का ज्ञान है। पहले जो है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत में इसकी जो डेडलाइन रखी गई थी that was 2025, लेकिन कोविड के चक्कर में इसकी जो है डेडलाइन को अभी एक साल और आगे बढ़ा दिया गया है। ठीक है, ये पूरे के पूरी मामला है। अब इसके लिए जो है कि निपुण भारत नाम की स्कीम है, निपुण भारत, जिसके अंडर में इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। निपुण भारत में चलाया जाता है department of school education and literacy. तो आपको याद रखोगे Prelims के लिए आपको एक फैक्ट बता दिया है, ये पूछा जाता है Prelims में इस तरह की जो है न्यूज। और पांच स्टेज पे होगा ये, ये भी एक Prelims के लिए आपको मैंने यहाँ पे फैक्ट बता दिया है। पांच स्टेज पे, कौन कौन सी stage? National level, state level, district level, block level और स्कूल लेवल। मतलब टॉप डाउन अप्रोच रहेगी, पूरा एकदम हाईएस्ट लेवल से जाके बिल्कुल बेसिक स्कूल लेवल पे जाके ये स्कीम अप्लाई की जाएगी। और इस स्कीम को अप्लाई जिस स्कीम के अंडर में किया जाता है उस बड़ी स्कीम का नाम है समग्र शिक्षा स्कीम। समग्र शिक्षा स्कीम एक अम्ब्रेला स्कीम है जिसके अंदर छोटी छोटी स्कीम और मिशन चलाए जाते हैं। समझ रहे हो बात को? तो समग्र शिक्षा स्कीम ये चलाई गई थी 2018 एंड 19 के अंडर में। इससे पहले जो इंडिया में दूसरी स्कीम्स एग्जिस्ट करती थी जैसे सर्व शिक्षा अभियान, ठीक है, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान और टीचर एजुकेशन, इन सारी के सारी स्कीम को एक स्कीम के अंडर में डाल दिया गया था जिसे कहा गया समग्र शिक्षा स्कीम। अब ये एडिटोरियल का ये जो आर्टिकल है इसका पर्पज क्या है, इसका देखिए क्या पर्पज है। हर समस्या की जड़ पैसा है और हर समस्या की जड़ को का जो सोल्यूशन है वो भी पैसा है। अब सरकार यह स्कीम तो लॉन्च करने वाली है कि हम जो थर्ड क्लास वाले बच्चों की परफॉर्मेंस चेक करेंगे, लेकिन इसके लिए चाहिए पैसा। तो जो समग्र शिक्षा स्कीम के अंडर में जो पहले पैसा अलॉट किया गया था पिछले साल, इस साल उस पैसे में 20% की कटौती कर दी गई है बजट में।
एक तरफ तो आप कह रहे हो हम लोग स्कीम चलाएंगे, एक तरफ कह रहे हो कह रहे हो कि बच्चों का लेवल हम लोग बढ़ाएंगे, एजुकेशन की क्वालिटी बढ़ाएंगे, भैया दूसरी तरफ आप जो है बजट को कटौती कर रहे हो, ऐसा क्यों? तो जब सरकार से क्वेश्चन पूछा गया तो उन्होंने कहा कि देखिए पहले जो हम लोगों ने पैसा लोड किया था ना वो ऑलरेडी रिक्वायरमेंट से ज्यादा दिया था, इसीलिए हम लोगों ने वहां से थोड़ी कटौती कर दी है। लेकिन दोस्तों सीधी सी बात यह है कि एजुकेशन आज तक आफ्टर इंडिपेंडेंस इंडिया में किसी भी बजट में प्रेफरेंस पे नहीं रहा है। जब भी सरकार को पैसे की जरूरत होती है तो एजुकेशन वाले सेक्टर से निकाल लेते हैं, जो वेलफेयर स्कीम्स होती है वहां से निकाल लेते हैं, हेल्थ वाले सेक्टर से निकाल लेते हैं, तो क्योंकि ये प्रेफरेंस में ही नहीं है। अरे भैया जब एजुकेशन का प्रेफरेंस में नहीं रखोगे तो आप कैसे एक एजुकेशन को आगे बढ़ाओगे, कैसे आप स्किल्ड यूथ को सामने लेके आएंगे, कैसे वो हमारे जीडीपी में पार्टिसिपेट करेगा? तो ये सारी की सारी चीजें भी यहाँ पे सोचनी चाहिए, है ना। चलिए आपका इसके बारे में क्या कहना है आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगली जो न्यूज़ है वो हमारे पड़ोसी से है। पड़ोसी मतलब सिर्फ पाकिस्तान और चाइना ही नहीं होता, पड़ोसी का मतलब अफगानिस्तान भी होता है, ठीक है। अफगानिस्तान हमारा पड़ोसी है दोस्तों, ठीक है। हम अफगानिस्तान के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं। देखिए यहाँ पे आप मुझे ये बताओगे कि इस बाउंड्री का नाम क्या है जो हम अफगानिस्तान के साथ शेयर करते हैं। अखंड भारत की बात है, जे एंड के पूर जो पीओके है ना वो भी इंडिया का इंटीग्रल पार्ट है, जो अक्साई चीन है that is also integral part of India. कभी लिख मत देना, किसी को बोल मत देना, ठीक है। तो आप इस बॉर्डर का नाम मुझे बताओगे। देखिए अगर आप हिस्ट्री की बात करो तो अफगानिस्तान भी इंडिया का पार्ट हुआ करता था, पाकिस्तान भी पार्ट हुआ करता था, है ना, अगर आप हिस्ट्री में जाओ। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं ना जो एकदम लाइक अखंड हिंदू राष्ट्र बनाने की इस तरह की बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वो लोग भूल जाते हैं कि आज तक इस दुनिया में किसी भी कंट्री की बाउंड्रीज जो है इंटैक्ट नहीं रही हैं। ये सिर्फ ज्योग्राफिकल और पॉलिटिकल बाउंड्रीज हैं दोस्तों। पॉलिटिकल बाउंड्रीज हमेशा ही हर कंट्री की चेंज होती आई हैं। America, UK, Britain, Russia, India, China, हर कंट्री की पॉलिटिकल बाउंड्रीज चेंज होती रहती हैं over a period of time, और ये आगे भी होती रहेंगी, ठीक है। पहले क्या था वो छोड़िए आप, अभी प्रेजेंट में क्या है उसको एक्सेप्ट कीजिए और आगे बढ़िए। अफगानिस्तान हमारा नेबरहुड है, है ना। हमारे नेबर के अंदर शांति रहेगी तो हमारे घर में भी शांति रहेगी। तो हम दिल से चाहते हैं कि अफगानिस्तान के अंदर पीस हो, हम दिल से चाहते हैं पाकिस्तान के अंदर भी पीस हो। पाकिस्तान ये चाहता है कि नहीं चाहते, that's a different matter all together. हम तो चाहते हैं ना। अब अफगानिस्तान के साथ देखिए तो क्या समस्या, थोड़ा सा आपको मैं पीछे लेना चाहूंगा हिस्ट्री में। देखिए पहले अमेरिका और रशिया दो सुपर पावर हुआ करती थी जो आपस में अपने अपने डोमिनेंस के लिए लड़ते थे। अफगानिस्तान में रशिया डोमिनेटेड सरकार वहां पे हुआ करती थी, जो मतलब रशिया का अफगानिस्तान के ऊपर कंट्रोल था, आप ये समझ लीजिए। उसको भगाने के लिए पाकिस्तान और अमेरिका साथ आए, इन्होंने एक फोर्स खड़ी की जिसका नाम था Taliban. ये Taliban के अंदर जितने भी लड़के थे जिनको रिक्रूट किया गया था और उनको पैसा दिया गया था, ट्रेनिंग दी गई थी, वो सब पाकिस्तान से दी गई थी। तो पाकिस्तान और Taliban काफी क्लोज हैं। अब रशिया से वहां से चला गया, बाद में यही Taliban अफगानिस्तान की सरकार के अगेंस्ट में लड़ने लगा और आज भी लड़ रहा है। जब 2001 में अमेरिका में ट्विन टावर पे अटैक हुआ, उस समय में अफगानिस्तान के अंदर अमेरिकन फोर्सेस आ गई, उनके साथ Taliban लड़ रहा था। अब देखिए अफगानिस्तान एक बड़ी ही अजीबोगरीब और जबरदस्त जगह है। किस तरह से? आज तक अफगानिस्तान में कोई भी लंबे समय तक रूल नहीं कर पाया और फोर्स से तो बिल्कुल नहीं कर पाया, प्यार मोहब्बत से कर लिया चलिए वो अलग बात है। इसीलिए अफगानिस्तान को कहा जाता है ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर, समझ रहे हो, ग्रेवयार्ड ऑफ एम्पायर। भैया बड़ी बड़ी सल्तनत यहाँ पे आगे खत्म हो गई, क्योंकि ये लोग ना लड़ते रहते हैं पचास साल, सौ साल, डेढ़ सौ साल, दो सौ साल, मतलब हार मानते ही नहीं है, गिव अप ही नहीं करते हैं। ये समस्या है। अमेरिका को लगा था कि शायद मैं हिस्ट्री चेंज कर दूंगा, लेकिन जल्दी ही अमेरिका को बीस साल में रियलाइज हो गया कि मेरा यहाँ पे कुछ होने वाला नहीं है, Taliban को आप डिफीट कर नहीं सकते, इसलिए यहाँ से छोड़ के चले जाएं तो बढ़िया है, क्योंकि ऑलरेडी ट्रिलियन डॉलर वहाँ पे खर्चा कर चुका है अमेरिका। तो अब अफगानिस्तान से जो है जब वो फोर्सेस जा रही हैं तो Taliban ने वहां पे अपना होल्ड दोबारा से बनाना स्टार्ट कर दिया है। Taliban का होल्ड मतलब इनडायरेक्टली पाकिस्तान का होल्ड, आप इस बात को भी समझिए। अब तक अफगानिस्तान की लगभग वन थर्ड जो है एरिया पे Taliban का कब्जा हो चुका। अभी इस डायग्राम में देखिए, यहाँ पे जो रेड आपको एरिया दिखाई दे रहा है ना, ये सब तालिबानी कंट्रोल्ड है। जो ग्रीन वाला है ये गवर्नमेंट कंट्रोल करती है, अफगान गवर्नमेंट, और जो व्हाइट वाला है यहाँ पे जो लोग लड़, लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं। और ये छोटा सा पोर्शन आपको देख रहे हो ना यहाँ पे, ये पर्पल टाइप का, यहाँ पे आईसिस भी है, ठीक है, छोड़िए चलिए। तो ये सारी सिचुएशन यहाँ पे है। अब जब जब से अमेरिका ने अनाउंस किया है बाहर जाना, तब से Taliban ज़्यादा से ज़्यादा एरिया को कब्जा कर रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा एरिया पे कब्जा कर रहा है। और अफगान की जो फोर्सेज हैं, उनकी जो सेना है भैया, वो लड़ने को तैयार नहीं है, वेरी लो मोरल्स, उनके अंदर लड़ने का जुनून ही नहीं है, वो भाग रहे हैं अपनी पोस्ट को छोड़ के। बहुत सारे लोग तो तजाकिस्तान में भाग गए हैं बॉर्डर क्रॉस करके, है ना। आप देख सकते हो ना कि ये ताजिकिस्तान है और ये अफगानिस्तान है, तो यहाँ से भाग के इधर खड़े हो गए हैं, लड़ नहीं रहे हैं बेसिकली, उनके अंदर मोरल्स नहीं है, उनको पता है कि अल्टीमेटली वो तुम्हें हरा ही देंगे, तो वो सारी सारी चीज़ें हैं। पाकिस्तान उसको सपोर्ट करता है, समझो, ये सारी की सारी सिचुएशन है। इंडिया का यहाँ पे क्या रोल है, देखिए इंडिया ने अफगानिस्तान के अंदर लगभग तीन बिलियन डॉलर इन्वेस्ट कर रखे हैं, तो ये सारा पैसा डूबेगा अगर अफगानिस्तान में सिचुएशन खराब होगी तो। सबसे बड़ी बात तो ये, और सिर्फ पैसे की ही बात नहीं है, अफगानिस्तान इंडिया का एक अच्छा पार्टनर है, सार्क का मेंबर भी है, तो हमारे किसी पार्टनर की सिचुएशन खराब होगी तो हमें तो दुख होगा कि नहीं होगा, वो सारी की बातें हैं। अफगानिस्तान की फोर्सेस को इंडिया ट्रेन करता है काफ़ी सारी, मतलब वहाँ पे पुलिस है जो अफगान फोर्सेज हैं। अब इसी के चक्कर में Taliban इंडिया के अगेंस्ट में है। कश्मीर वाले मुद्दे पे भी Taliban जो है वो पाकिस्तान की साइड लेता है। तो इंडिया की सिचुएशन यहाँ पे थोड़ी सी पेक्यूलियर हो गई है, इसीलिए अमेरिका इंडिया भी नहीं चाहता कि वो वहां से छोड़ के जाए। जिन जिन डिस्ट्रिक्ट में अफगानिस्तान Taliban ने कंट्रोल किया है अफगानिस्तान में, वहां पे सिचुएशन खराब होती नजर आ रही है। कैसे भैया? वहां पे स्कूल बंद कर दिए गए हैं जहां जहां पे Taliban आ रहा है नया नया, और स्ट्रिक्ट शरीयत लॉ वहां पे बना दिया गया, मतलब शरिया के लोग जितनी अंदर, तो वीमेन फ्रीडम यहां से ले ली गई है, स्कूल बंद कर दिए गए हैं, और लड़कियों को और को तो बिल्कुल भी अलाउड नहीं है स्कूल में जाना, और जो बॉयज़ हैं सबको बोल दिया गया आप जो है मदरसे में जाओगे, स्कूल में नहीं जाओगे। मतलब इस तरह की सिचुएशन यहाँ पे अभी हो गई है, और इसीलिए लोग अफगानिस्तान को छोड़ के जो है दूसरी जगह पे भाग रहे हैं। Why? Because they are scared of Taliban.
ये सॉरी सिचुएशन यहाँ पे इंडिया इसके साथ कैसे डील करता है वो फ्यूचर में देखना रहेगा, हम उसको थोड़ा कवर करते रहेंगे। अगली जो न्यूज़ आती है वो चाइना से आती है। देखिए कोल्ड वॉर जो है वो खत्म हो चुका है, लेकिन भैया नया कोल्ड वॉर स्टार्ट हो चुका है, वो है बिटवीन चाइना एंड अमेरिका। खुल के नहीं कहते हैं लेकिन सिचुएशन कुछ ऐसी ही है। और इसका मतलब देखिए, एक मयान में दो तलवारें नहीं समा सकती। आज के समय में America is a super power दुनिया का, लेकिन वो कमजोर होता चला जा रहा है। ऊपर से चाइना ने अमेरिका की इस हेजेमनी को चैलेंज किया है, तो डेफिनेटली चाइना भी अपने आप को स्ट्रोंग दिखाना चाहेगा। इकोनॉमिकली तो स्ट्रोंग हो ही चुका है, वो अपने आप को मिलिट्रीली भी स्ट्रोंग दिखाना चाहता है और अपने आप को स्पेस में भी स्ट्रोंग दिखाना चाहता है। मतलब जितनी भी डोमेन्स है ना जहां पे स्ट्रोंग है अमेरिका, वो सारे काम वही कर रहा है। कभी के समय में सारी की सारी चीजें जो है यूएसए और रशिया के बीच में हुआ करती थी, तब तो यूएसएसआर हुआ करता था। अब वो सारी चीजें जो है चाइना ने भी स्टार्ट कर दी है। तो एक है ISS मतलब इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। यहाँ पे Canada, America, Japan, Russia, Europe, इन्होंने सबने मिलकर एक स्पेस स्टेशन, इनका कॉम्बाइंड स्पेस स्टेशन है जो रिसर्च वगैरह के काम आता है। 2011 में चाइना ने नासा से रिक्वेस्ट किया, अमेरिका से रिक्वेस्ट किया कि आप हमें भी इसका मेंबर बना दीजिए, लेकिन नासा ने उसको मना कर दिया। अब देखिए उसका मना करने का कुछ भी रीजन हो सकता है। उनको लगा होगा कि चाइना अगर इसमें आ गया तो इसकी टेक्नोलॉजी चुरा लेंगे, है ना, और कॉपी पेस्ट करने में तो वो, वो सबसे तेज हैं ही, तो कॉपी करके अपना ही बना डालेंगे। तो चाइना को जब उन्होंने मना किया 2011 में, तो चाइना ह्यूमिलिएट हो गया। चाइना ने उस दिन कसम खाई कि मैं अपना स्पेस स्टेशन लॉन्च करूंगा, और फाइनली उन्होंने अभी अपना स्पेस स्टेशन लॉन्च कर दिया है, जिसका नाम है तियांगोंग स्टेशन। ये चाइना का स्पेस स्टेशन है, इतना याद रख लेना। और ये लो अर्थ ऑर्बिट में एस्टेब्लिश किया जाएगा। लो अर्थ ऑर्बिट का मतलब होता है 350 to 450 kilometre from earth surface, ठीक है। वहां के तीन एस्ट्रोनॉट्स जो हैं अभी वहां पे जा चले गए हैं। अभी दो दिन पहले ही इनमें से एस्ट्रोनॉट ने स्पेस वॉक किया था। स्पेस वॉक का मतलब होता है जब आप अपने शिप से निकल के, उस अरेंजमेंट से निकल के बाहर आते हो, कुछ रिपेयरिंग वगैरह का इधर उधर कुछ काम करते हो, तो सात घंटे तक तो लोग ये स्पेस में रहे, जो बहुत ही प्राउड मोमेंट है चाइना के लिए। इसी तरह की तस्वीर पिक्चर जो है कभी के समय में रशिया में और अमेरिका में हुआ करती थी, अब ये चाइना में शुरू हो रहा है। तो देखिए इतिहास अपने आप को दोहराता है ना भैया, कोई पावर कभी वीक हो जाती है, कभी स्ट्रोंग हो जाती है। आज चाइना स्ट्रोंग पे है, कभी के टाइम में जो है अमेरिका नीचे हुआ करता था, अमेरिका स्ट्रोंग हुआ करता था, कभी टर्की बहुत स्ट्रोंग होता था, कभी ग्रीस होता था, कभी इंडिया होता था। तो ये ना ये ना चलता रहता है दुनिया में, कभी कोई स्ट्रोंग है, कभी कोई स्ट्रोंग है। तो ये कहानी है, चलती रहती है, आगे भी चलती रहेगी। तो वो सारी की सारी चीज़ें हैं। इसी इसी झंझट में नासा ने बोला है कि मैं 2030 तक मून मिशन लेके जाऊंगा, मून पे इंसान को उतारूंगा, मतलब हम एलियन बनने वाले हैं, ठीक है, ऑलरेडी बन चुके हैं, क्योंकि जब हम मून पे जा चुके हैं तो मतलब हम एलियन बन ही चुके हैं। अर्थ को छोड़ के जब इंसान दूसरे प्लेनेट पे चला गया तो मतलब एलियन हो गया, तो वी आर एलियंस एक्चुअली। और यही टारगेट चाइना ने रखा है कि 2033 तक या 2035 तक मैं भी मून पे एक मार्स पे, सॉरी मून पे नहीं, मार्स पे एक इंसान को लेके जाऊंगा, ठीक है। मून मिशन भी है चाइना का, वो उसका नाम है चांग्स फाइव, जिसमें चाइना जो है वो कुछ दो केजी के लगभग रॉक्स मतलब चट्टाने वगैरह वहां से कलेक्ट करके लेके आया और उसको रिसर्च कर रहा था, वो सारी सारी चीज़ें। अगला देखिए, India US partnership has a truly global significance. India के प्राइम मिनिस्टर ने बोला है, रिसेंटली बाइडेन जी को फोन किया था, उनको कॉन्ग्रेचुलेट किया था। क्यों किया था? क्योंकि चार जुलाई दो हज़ार इक्कीस को अमेरिका का इंडिपेंडेंस डे था। यह है टू फोर्टी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या सर अमेरिका किसी का गुलाम हुआ करता था? देखिए, जो जिन बच्चों ने पढ़ाई की है एनसीईआरटी वगैरह उनको तो पता है, अमेरिका जो है वो ब्रिटेन की कॉलोनी हुआ करता था। बाद में अमेरिका ने जो है वो, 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 वो आज़ाद हो गया। तो टू फोर्टी फिफ्थ इंडिपेंडेंस इस पे जो है उन्होंने इनको कॉन्ग्रेचुलेट किया है। इंडिया और अमेरिका के बीच में सबसे कॉमन चीज़ क्या है? वो है डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी का मतलब we respect freedom and we respect liberty, ये हमारे बीच में कॉमन है और इसलिए हम दोस्त भी हैं। और प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने उनसे जो है Afganistan के मुद्दे पे भी बात की होगी कि सर आप तो छोड़ के जा रहे हो, अब हमारा क्या होगा, है ना। तो वो सारी की सारी सिचुएशन है, क्योंकि जो Afganistan के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने बीस साल पहले गाना गाया था अमेरिका जब वहाँ पे आया था कि तुम तो ठहरे परदेसी साथ क्या निभाओगे। अमेरिका के प्रेसिडेंट ने बोला था कि चिंता मत करिए मैं आपका साथ निभाऊंगा, लेकिन बीस साल के बाद वो साथ निभाना तो छोड़िए, भाग रहा है वहाँ से एकदम। एनीवेज, तो अमेरिका और अगर मैं इंडिया के रिलेशनशिप की बात करूं तो हमारा रिलेशन जो है खट्टा मीठा रहा है हिस्टोरिकली। आजकल जितना रिलेशन आपको इंडिया का अच्छा लग रहा है ना अमेरिका के साथ, भैया पहले ऐसा नहीं था। पहले अमेरिका, अमेरिकन अगर इंसान कोई इंडिया में होता था तो उसको शक की निगाह से देखा जाता था कि ये ना स्पाई है, ये जासूस है। रिलेशन अच्छे नहीं थे। हिस्टोरिकली इंडिया रशिया के ज़्यादा क्लोज रहा है, आप सबको पता है। तो हमारे जो रिलेशन है ना वो चेंज होते रहते हैं और कुछ अच्छे भी हमारे बीच में अनुभव हैं, कुछ खराब भी हैं, है ना। Good experience and bad experience थोड़ा थोड़ा आपको बता देता हूँ। वैसे तो अमेरिका रिलेशन एक तीन घंटे चार घंटे की क्लास भी इस पर हो सकती है। एनीवेज, हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो America was much closer to the Pakistan and India was much closer to the Russia, तो वो आप सबको पता है, है ना। डब्ल्यूटीओ में भी हमारे लिए हमारे हमें लेकर कुछ इश्यूज हैं। कई बार अमेरिका कंप्लेंट करता है डब्ल्यूटीओ में कि इंडिया जो है वो फूड सब्सिडी ज़्यादा प्रोवाइड कराता है जो नहीं करवानी चाहिए, उसको लेके भी हमारे बीच में इशू रहते हैं। हिस्टोरी हिस्ट्री की अगर मैं बात करूँ तो गोवा को लेके भी थोड़ा इशू था, because Goa के अंदर जो है पोर्टुगल का कंट्रोल था और पोर्टुगल जो है वो नाटो का मेंबर है, है ना। और पोर्टुगल से गोवा को इंडिया ने ज़बरदस्ती आज़ाद करवाया था, तो तब भी अमेरिका ने जो है पोर्टुगल की फेवर में बहुत कुछ बोला था। तो सिचुएशन थोड़ा पुरानी है। नाम जो है जिसे बोला जाता है नॉन अलाइंड मूवमेंट मूवमेंट, है ना, तो इंडिया इसका इसका मेंबर रहा है। तो मतलब इंडिया कहता है कि मैं किसी भी ग्रुप का पार्ट नहीं हूं, मैं ना रशिया ग्रुप का पार्ट हूं ना अमेरिका ग्रुप का पार्ट हूं। इस मामले में भी अमेरिका इंडिया को क्रिटिसाइज करता है। अमेरिका कहता है कि इंडिया जो है मौका परस्त है, वो दोनों ग्रुप से फायदा उठाना चाहता है इस नाम का बोल के। तो यही सिचुएशन भी है यहाँ पे।
1965 का वॉर जब वॉर हुआ था तो अमेरिका ने पाकिस्तान का खुला सपोर्ट किया था, ठीक है, सबको पता है। वियतनाम जब वॉर हुआ था, अमेरिका ने वियतनाम के ऊपर अटैक किया था, तो इंडियन सरकार ने अमेरिकन सरकार को काफी क्रिटिसाइज किया था कि आपने वियतनाम के ऊपर अटैक क्यों किया, वहां पे केमिकल अटैक्स भी किए अमेरिका ने, है ना, उसको लेके ये सारी चीजें हैं। बांग्लादेश वाला जब इशू हुआ था 1971 में, तब भी अमेरिका ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया था, इंडिया को खुल के सपोर्ट नहीं किया था। न्यूक्लियर टेस्ट जब इंडिया ने किए तब भी अमेरिका ने इंडिया के ऊपर काफी ज्यादा सैंक्शंस लगाए, न्यूक्लियर सैंक्शंस लगाए और इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाए जो बाद में खुले। तो ये कुछ खराब एक्सपीरियंस रहे हैं हम लोगों के, कुछ अच्छे भी एक्सपीरियंस रहे हैं। जैसे 1962 वॉर हुआ जब चाइना का, तो अब इंडिया ने चाइना का साथ दिया, काफ़ी इंडिया को हेल्प भी करी, इंटेलिजेंस वगैरह में हेल्प भी किया इंडिया को, क्योंकि देखिए चाइना अमेरिका का दुश्मन हुआ करता था, वो कम्युनिस्ट सरकार है ना वहाँ पे, तो दुश्मन का दुश्मन दोस्त है, तो मौका देखते ही अमेरिका ने इंडिया का साथ देना शुरू कर दिया। कारगिल वाले वॉर में जो है चीज़ें थोड़ी अलग हो गई। कारगिल वाले वॉर में अमेरिका ने पाकिस्तान का बिल्कुल भी साथ नहीं दिया, इवन इंडिया के सपोर्ट में बोला, तो उससे मैं पाकिस्तान बैकफुट पे आ गया था, क्योंकि अमेरिका उसके अगेंस्ट में हो गया था, है ना। थोड़ा सा इस तरह से इस चीज़ को समझिए। उसके बाद भैया मनमोहन सिंह के सरकार में सिविल न्यूक्लियर डील हुआ, जो हमारे रिलेशनशिप में एक बिल्कुल माइलस्टोन का काम करता है। जिस दिन सिविल न्यूक्लियर डील हुआ था उसके बाद इंडिया के रिलेशनशिप बहुत अच्छे होने लगे अमेरिका के साथ, क्योंकि जो न्यूक्लियर टेस्ट इंडिया ने किया था उस टाइम पे जो सैंक्शंस लगाए गए थे उस टाइम पे वो मोस्टली सैंक्शंस हटा दिए गए, है ना। तो इंडिया अभी न्यूक्लियर एक ग्रुप का मेंबर बन गया, वो सारी सारी चीज़ें हैं। फिर 2004 में जो है मोदी जी ने वहाँ पे विजिट किया, बहुत सारी चीज़ें हुई। आर्म्स इंपोर्टर है इंडिया, बहुत बड़े ज़्यादा डिफेंस जो डील करता है दुनिया भर के साथ, आर्म्स को इंपोर्ट करता है, है ना, और अमेरिका जो है वो आर्म्स को एक्सपोर्ट करता है, तो इंडिया की अच्छी खासी मार्केट है अमेरिका के लिए, है ना, वो भी चीज़ें हैं। एफडीआई इंडिया में काफ़ी ज़्यादा अमेरिकन कंपनी से आता है। चाइना वाला एंगल तो है ही, अगर इंडिया अमेरिका का साथ देगा तो डेफिनेटली हम चाइना को चैलेंज कर सकते हैं, और अमेरिका भी चैलेंज कर सकता है इंडिया को पाकिस्तान जैसे जैसे चाइना यूज करता है पाकिस्तान को इंडिया को डिस्टेबलाइज करने के लिए, अमेरिका सोच रहा है कि मैं भी इंडिया का यूज करूंगा ऐसे चाइना के, के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए, तो इस तरह के मामला कुछ यहाँ पे है। उसके अलावा कुछ डिफेंस डील हम लोगों ने की है, जैसे लिमोवा और कैमकासा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको सजेस्ट करूंगा आप इसको प्लीज़ गूगल जरूर करें और इसको पढ़ें कि ये है क्या, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लॉजिस्टिक अग्रीमेंट हम लोगों ने किया है और कम्युनिकेशन हम लोगों ने अग्रीमेंट किया है। लॉजिस्टिक का मतलब ये है कि फ्यूचर में अमेरिका के जो जहाज वगैरह होते हैं वो इंडिया में रुक सकते हैं, यहाँ पे फ्यूल वगैरह भरवा सकते हैं और अपने जहाज़ों की रिपेयर वगैरह कर सकते हैं, इस तरह का कुछ मामला है। कमकासा में ऐसा रहता है कि जो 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 काफ़ी सेंसिटिव जो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी होती है वो इंडिया को ट्रांसफ़र करेगा अमेरिका अंडर दिस कमकासा। तो इसको आप जरूर पढ़ें, थोड़ा गूगल करें, आपको मैं बता देता हूँ। उसके अलावा इंडिया अमेरिका कहीं एक्सरसाइज भी करता है, जैसे मालाबार एक्सरसाइज हम लोग करते हैं और क्वाड का मेंबर भी है। तो कुछ खट्टे मीठे रिलेशनशिप है। लेट्स सी फ्यूचर में ये रिलेशन कहाँ जाएगा, डिपेंड करता है कि लीडर कौन है, और उस लीडर के अकॉर्डिंग ही फॉरेन पॉलिसी किसी भी कंट्री की डिसाइड होती है। जैसे मोदी जी हैं, वो भैया अमेरिका के, जब वो अमेरिका गुजरात के प्राइम सीएम हुआ करते थे तब से वो अमेरिकन कंपनी अमेरिका के काफ़ी क्लोज हैं।
बीच में कुछ गड़बड़ भी हो गई थी 2002 में दंगे वंगे हुए थे जब गुजरात में, बट स्टिल रिलेशनशिप काफ़ी अच्छे हैं। आ, मोदी सरकार अमेरिका को काफ़ी सपोर्ट करती है और वो उनको सपोर्ट करती है। वाई? क्योंकि कैपिटलिस्ट काइंड ऑफ इकोनॉमी को सपोर्ट किया जाता है, तो वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे है। चाहे देखिए आप बयानबाजी कुछ भी करते रहें, अमेरिका को जो भी गाली देते रहें, लेकिन अंदर से आप सब लोग अमेरिका को प्रेज करते हैं, क्योंकि अमेरिका चाइना के क्लोज है और अगर आपको चाइना को चैलेंज करना है तो डेफिनेटली अमेरिका के क्लोज होना पड़ेगा। तो हमारी भी कुछ मजबूरियां हैं, उनकी भी कुछ मजबूरियां हैं, तो मजबूरी मजबूरी में हाथ मिला रखे हैं, तो वो सारी सारी चीज़ें हैं। अगली जो दोस्तों न्यूज़ आती है वो आती है हमारे एक्सपोर्ट सेक्टर से, जो एक अच्छी न्यूज़ है, तो इसके लिए हम लोग क्लैपिंग कर सकते हैं। ठीक है, देखिए जून के महीने तक जो है इंडिया का जो मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट है वो हुआ है 95 बिलियन डॉलर, जो अब तक का हाईएस्ट है। मतलब हमारा एक्सपोर्ट बढ़ रहा है। कौन कौन से सेक्टर में बढ़ रहा है वो देख लीजिए। Non rice cereals, iron ore वाले सेक्टर में, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक केमिकल्स और इंजीनियरिंग गुड्स में यहाँ पे इंडिया का एक्सपोर्ट बढ़ा है। लेकिन यहाँ पे एक ये प्रॉब्लम ये है कि ये जो सेक्टर है ये जॉब्स क्रिएट नहीं करते, पैसा बनाते हैं लेकिन जॉब्स क्रिएट नहीं करते हैं। जिन जो सेक्टर जॉब्स क्रिएट करते हैं वहां पे इंडिया का एक्सपोर्ट कम हुआ है। है कि नहीं प्रॉब्लम? जैसे रेडीमेड गारमेंट्स, इस सेक्टर में जॉब्स क्रिएट होती हैं लेकिन यहाँ पे इंडिया का एक्सपोर्ट जो है वो कम हुआ है। लेदर लेदर इंडस्ट्री में इंडिया का एक्सपोर्ट कम हुआ है। टी इंडस्ट्री में इंडिया का एक्सपोर्ट कम हुआ है, क्योंकि टी से इंडिया को कंपटीशन मिल रहा है दूसरी कंट्री से, जैसे श्रीलंका से और कीनिया से। भैया इन कंट्री की टी इंडिया से ज़्यादा सुपीरियर है और इंडिया से सस्ती है, तो डेफिनेटली विदेशों में इनकी मांग ज़्यादा है, इंडियन चाय की मांग कम है। तो ये कुछ ऐसे सेक्टर हैं जहां पे जॉब्स क्रिएट होती हैं, यहाँ पे हमारा एक्सपोर्ट कम हो रहा है। क्यों? देखिए एक तो अमेरिका वगैरह में लॉकडाउन लगा हुआ था ना, अमेरिका यूरोप में लॉकडाउन लगा हुआ था, तो वहाँ पे लेदर की डिमांड कम थी काफ़ी ज़्यादा, रेडीमेड गारमेंट्स की डिमांड भी कम थी। लेकिन जैसे भी लॉकडाउन वहाँ पे ओपन हुआ है, उन लोगों ने वैक्सीनेट कर दिया है अपनी मोस्टली जनता को, तो वैक्सीनेशन के बाद वहाँ पे डिमांड अभी बढ़ने लगी है। और चाइना से भी डिमांड बढ़ने लगी है, क्योंकि चाइना दोबारा पटरी पे आ रहा है ये पूरे लॉकडाउन और उस मामले के बाद, वायरस वायरस के मामले के बाद, है ना। तो ये सारी की सारी सिचुएशन आप यहाँ पे देख सकते हो। चलिए अगला जो एडिटोरियल आता है वो आता है हमारा छत्तीसगढ़ से। Naxalism बहुत बड़ी समस्या तो है ही, और हमारे जीएस पेपर थ्री का भी एक बहुत इंटीग्रल पार्ट है। उसमें स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है Naxalism को, Internal Security का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये एडिटोरियल से काफी बियॉन्ड जाऊंगा मैं। एडिटोरियल में जिन्होंने लिख रखा है, ये नंदिनी जो सुंदर जी हैं, इनके ऊपर खुद कोर्ट में केस चल रहा है, क्योंकि सरकार का मानना है कि ये Naxalism को सपोर्ट करती हैं। तो डेफिनेटली इन्होंने तो अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा होगा। तो इस टॉपिक से बियॉन्ड जाने के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए हमें थोड़ा सा आगे सोचना पड़ेगा इस एडिटोरियल से, जो मैंने कोशिश की है अपनी तरफ से। हालांकि Naxalism में बहुत बड़ा बड़ा टॉपिक है, इसके करने में ही कम से कम कई घंटे लग जाते हैं, लेकिन मैं आपको थोड़ा ब्रीफ ब्रीफ में बताने की कोशिश करूंगा।
इस एडिटोरियल का जो मेन मुद्दा है वो है सलवा जुदुम। अब ये सलवा जुदुम क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा, थोड़ा सा आपको पूरा देखिए। जहां आप Naxalism की बात करते हो, Naxalism को कहा जाता है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म भी कहा जाता है। लेफ्ट विंग मतलब ये कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी से बिलोंग करते हैं बेसिकली, ठीक है। तो लेफ्ट और एक राइट पार्टीज होती है, एक लेफ्ट पार्टीज होती है, तो वो मामला है। इंडिया के 17 स्टेट्स में लगभग जो है वो Naxalism की समस्या है। इंडिया का 40% ज्योग्राफिकल एरिया Naxalism के अंडर में कवर हो रहा है फिलहाल के टाइम पे, ठीक है। इसकी शुरुआत हुई थी 1967 में। एक जगह है वेस्ट बंगाल में जिसका नाम है नक्सलबारी, वहां से स्टार्ट हुई थी। उसके लीडर कौन थे उस मूवमेंट के? चारू मजूमदार। उन्होंने एक पार्टी बनाई थी सीपीआई मार्क्सिस्ट, कार्ल मार्क्स, नाम सुना होगा आपने, कार्ल मार्क्स का नाम सुना होगा, तो ये उनसे इंस्पायर्ड थे कार्ल मार्क्स, और माओ जिडोंग से इंस्पायर्ड थे भैया। माओ जिडोंग चाइना के प्रीमियर थे, मतलब प्रेसिडेंट समझ लीजिए आप। और माओ जिडोंग ने सीधा सीधा कहा था कि अगर आपको पॉलिटिकल पावर लेनी है तो हथियार उठाना पड़ेगा, मतलब हथियार के बिना आपका पॉलिटिकल वजूद नहीं है, यह कहा था जिडोंग ने। और इनसे इंस्पायर होकर चारू मजूमदार जी ने भी हथियार उठा लिए और जो एस्टेब्लिशमेंट थी, जो सरकार थी, जो पुलिस थी, उनके अगेंस्ट में खड़े हो गए। यहां से समस्या स्टार्ट हुई और वो समस्या बढ़ते बढ़ते आज इतनी हो गई कि कंट्री के 40% ज्योग्राफिकल एरिया को कवर करती है। प्रॉब्लम तो काफी बड़ी है। मनमोहन सिंह ने तो सीधा सीधा कहा था कि एक्सटर्नल से ज्यादा जो है इंटरनल हमें ज्यादा खतरा है, तो उनका मतलब जो है Naxalism ही हुआ करता था, ठीक है। तो इंडिया में कई सारी Naxalism की छोटी छोटी पार्टियां होती थी जिन्होंने बाद में मिलकर एक हो गई, जिसे कहा गया सीपीआई माओइस्ट। इसको 2009 में भारतीय सरकार ने टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दिया था, तो अब ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है बेसिकली, ठीक है। तो ये सारे का सारा मामला यहाँ पे था। अब देखिए सिचुएशन क्या है। जो नक्सलाइट लोग होते हैं वो गांव में जाते हैं, वहां से लोगों को रिक्रूट करते हैं, जो उनका साथ नहीं देता उनको मारते हैं, स्कूल्स के अंदर बॉम्ब फोड़ते हैं, रोड्स वगैरह में गड्ढे कर देते हैं, तो मतलब वहां पे किसी तरह की डेवलपमेंट नहीं होने देते। तो वहां के जो लोग हैं, लोकल जो पॉपुलेशन है, जो शांति चाहते हैं, वो उनसे दुखी हैं, वो उनको खत्म करना चाहते हैं। इसके चक्कर में एक कांग्रेस के लीडर हुआ करते थे वहां पे दंतेवाड़ा में, छत्तीसगढ़ में, जिनका नाम था महेंद्र, ठीक है, महेंद्र कुर्मा नाम था इनका। इन्होंने एक, इनको एक आइडिया आया कि क्यों ना मैं एक लोकल लोगों की फोर्स बनाऊं जो नक्सलाइट के अगेंस्ट में लड़े। मतलब ये कोई पुलिस नहीं है, आर्मी नहीं है, C R P, C A P F, C R P F वगैरह नहीं है, तो ये वहां के लोगों, लोकल लोगों की ही एक, एक ग्रुप बनाऊंगा मैं, जिसे कहा गया काउंटर इंसर्जेंसी मेजरमेंट। किसके अगेंस्ट में? नक्सल्स के अगेंस्ट में। और जो इसके अंदर जिनको भर्ती किया गया उनको कहा गया एसपीओ, स्पेशल पुलिस ऑफिसर, और इनको स्टेट्स का सपोर्ट भी था। ये पुलिस ऑफिसर नहीं है प्रॉपरली, इनको कहा गया एसपीओ, स्पेशल पुलिस ऑफिसर। मतलब हम आपको थोड़ा बहुत सैलरी देंगे, आपको एक गन भी देंगे, आपको लाठी देंगे, चाकू देंगे, तीर कमान देंगे, आपको थोड़ा सा पैसा भी देंगे, आप अगर नक्सलाइट के अगेंस्ट में लड़ो। ये लोग तो पहले से लड़ने को तैयार थे क्योंकि उनसे वैसे ही दुखी थे। इस ग्रुप को कहा गया सलवा जुदूम। ये है वो सलवा जुदूम, मतलब counter insurgency measure against Naxals. अब ये जब सुप्रीम कोर्ट में गया तो सुप्रीम कोर्ट ने 2007 में सीधा सीधा बोल दिया कि जो ये सलवा जुदूम है भैया इलीगल है।
लॉ एंड ऑर्डर वो स्टेट का प्रॉब्लम, स्टेट का प्रॉब्लम होता है और स्टेट को इसको टैकल करना चाहिए। आप आम इंसान को रिक्रूट कर नहीं कर सकते। तो वो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सलवा जुदूम इज इलीगल, क्योंकि सलवा जुदूम के बाद वहां पे नक्सलाइट अटैक्स और ज्यादा बढ़ गए। पहले तो सिर्फ नक्सलाइट ही लोगों को मार रहे थे, अभी सलवा जुदूम भी मारने लगा, क्योंकि जो लोग Naxalism को सपोर्ट करते थे उनको सलवा जुदूम वाले मारते थे और जो सलवा जुदूम को करते थे उनको नक्सलाइट मारते थे, तो वो बेचारे लोग बीच में फंस गए। तो ये केस और ज़्यादा बढ़ गए रादर देन कम होने की बजाय। और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला कि जो स्कूल्स वगैरह हैं, देखिए होता क्या था, जो एसपीओ होते थे वहाँ के, जो सीआरपीएफ वगैरह होता था ना, वो स्कूल वगैरह में शेल्टर ले लेते थे। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला देखो भाई, स्कूल जो है बच्चों के पढ़ने के लिए, इसलिए आप यहाँ से निकलिए। तो सुप्रीम कोर्ट के कहने के बाद वो वहाँ से निकल लिए, ठीक है। समस्या कहाँ स्टार्ट हुई? सुप्रीम कोर्ट ने जब सलवा जुदूम को इलीगल डिक्लेयर किया तो जितने भी एसपीओ थे उन्होंने बोला कि हम कहाँ जाएंगे सर, हम तो इन्हीं के ऊपर डिपेंड करते हैं, थोड़ा बहुत सैलरी आता है, हमारा घर चलता है। उन्होंने कहा कि देखिए स्टेट गवर्नमेंट को इंस्ट्रक्शन दिए सुप्रीम कोर्ट ने कि आप इनको ट्रैफिक वाले काम में लगा दीजिए, कोई और छोटे मोटे काम में लगा दीजिए, ताकि ये लोग बिल्कुल अनएम्प्लॉयड ना हो। देखो ऐसा भी हो सकता था कि सरकार उनको बिल्कुल ही नेगलेक्ट कर दे तो वो शायद वो Naxalism को जाके ज्वाइन कर लें, ऐसा भी पॉसिबिलिटी है, है ना। वो सारी सारी समस्याएं हुई। तो स्टेट सुप्रीम कोर्ट के बोलने के बाद जो छत्तीसगढ़ की स्टेट गवर्नमेंट है उसने क्या किया, उन्होंने एसपीओ को खत्म नहीं किया, बस एसपीओ का नाम चेंज कर दिया और उसका नाम रखा डिस्ट्रिक्ट रिजर्व गार्ड। मतलब सलवा जुदूम आज भी एग्जिस्ट करता है despite Supreme Court order with different name, district reserve guard. खेल वही चल रहा है जो पुराना चल रहा था। इसमें ज्यादातर लोग वो हैं जो नक्सलाइट हुआ करते थे पहले, लेकिन जिन्होंने सरेंडर कर दिया है। अभी सरकार ने उनको, पहले उनको नक्सलाइट लोगों ने हथियार दिए थे, अभी सरकार उनको हथियार दे रही है। चीजें वही हैं ग्राउंड पे सुप्रीम कोर्ट के बोलने के बावजूद भी। तो किसी ने सुप्रीम कोर्ट में एक दोबारा से के, केस फाइल किया, उन्होंने कहा कि देखिए सर आपके बोलने के बाद भी ये चीज़ नहीं मान रहे हैं तो ये कंटेम्प्ट है, आपके ऑर्डर का कंटेम्प्ट है, मतलब आपकी तौहीन है, मतलब अगर इस बारे में बात ऐसे बोलें तो। लेकिन उस मामले पे कोई भी सुनवाई नहीं हुई, वो अभी मामला सुप्रीम कोर्ट में लटका हुआ है। लेट्स सी फ्यूचर में क्या होगा। तो ये सारे का सारा मामला यहाँ पे दोस्तों होता है। लेकिन जब भी Naxalism की बात आती है तो लोगों के क्वेश्चन ये करते हैं कि इसका रीज़न क्या है कि इतनी समस्या क्यों है वहाँ पे। देखिए कई सारी समस्या है वहाँ पे, पॉलिटिकल समस्या भी होती है। वहाँ की जो पॉलिटिकल सरकार है वो लोगों को लोगों को बिल्कुल इग्नोर करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी उनको बिल्कुल इग्नोर करती है, उनको लगता है कि तो बैकवर्ड लोग हैं, ट्राइबल लोग हैं, उनको कुछ पता ही नहीं है, तो उनको इग्नोर कर देती है, है ना। ये समस्या है। रिप्रेजेंटेशन वाली समस्या है। सेंट्रल गवर्नमेंट में, में जो है इन ट्राइबल बेल्ट से कोई बड़ा लीडर नहीं है, और जब कोई बड़ा लीडर नहीं होगा तो आपकी आवाज़ कौन उठाएगा, और जब आपकी आवाज़ उठाने वाला होगा कोई नहीं तो आपकी आवाज़ सुनेगा कौन। तो यहाँ पे ये भी प्रॉब्लम है। देखिए इकोनॉमिक प्रॉब्लम भी यहाँ पे पैसे से जुड़ी हुई प्रॉब्लम है। ये जो जितना भी एरिया है ना ट्राइबल जो बेल्ट है, ये भैया रिसोर्स रिच है, बहुत सारे रिसोर्स हैं यहाँ पे, स्पेशली कोल। तो छोटा नागपुर वाला प्लेटो आपको पता ही है, है ना, इंडिया के जो मिनरल हार्टलैंड कहा जाता है उसको। तो अब देखिए एरिया उनका, लैंड उनकी, रिसोर्स उनके, और एक्सप्लोइट कौन कर रहा है, बाहर वाले एक्सप्लोइट कर रहे हैं। वहां पे माइनिंग बहुत बड़े पैमाने पे माइनिंग होती है, और जहां पे माइनिंग होती है वहां के लोगों को उसमें बेनिफिट नहीं मिलता, उनको वहां से निकल, तो वहां के लोग बेचारे गरीब के गरीब रह गए।
मलाई कौन खा गया? बाहर के लोग खा गए, क्योंकि जितनी भी माइनिंग है वहाँ पे, जो इंडस्ट्री है उसके मालिक सब बाहर के हैं, टाटा अंबानी बिरला जैसे, वो सारी समस्याएं हैं। तो इसका फायदा उठाते हैं नक्सलाइट लोग, तो वो लोगों को ब्रेन वॉश करते हैं, उनको भड़काते हैं कि देखो सरकार तुम्हारे बारे में कुछ नहीं सुनती, और वो सारी सारी बातें हैं। ठीक है, आप समझ ही गए होंगे। बात आती है गवर्नमेंट की। भैया गवर्नमेंट ऑफिशियल्स बहुत ज़्यादा करप्ट हैं, है ना, पैसा खाने को मिलता खूब सारा, इनसेंसिटिव है, लोगों की समस्याएं सुनते नहीं हैं, तो लोग अपनी समस्याएं सुनाने के लिए नक्सलाइट लोगों के पास चले जाते हैं, उनका फैसला कर देते हैं। बहुत सारे वहाँ पे जो है नक्सलाइट के द्वारा कोर्ट एस्टेब्लिश किए गए हैं, जिन्हें कहा जाता है कंगारू कोर्ट। नक्सलाइट लोग आते हैं, उनके लीडर्स आते हैं और लोगों की समस्याएं सुनते हैं, ऑन द स्पॉट फैसला करके चले जाते हैं। तो डेफिनेटली लोग उनकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, वो सारी सारी चीज़ें हैं। जल जंगल जमीन ऑलरेडी मैं करवा चुका हूँ आपको। देखिए फॉरेस्ट राइट्स हैं लोगों के, वो कुछ छीन लिए जाते हैं अगर सरकार को वहाँ पे इंडस्ट्री वगैरह लगानी होती है। लोगों को उनके घरों से निकाल दिया जाता है, प्रॉपर रिहेबिलिटेशन नहीं किया जाता, लैंड राइट्स भी कमजोर कर दिए गए हैं लोगों के, वो सारी की सारी समस्याएं यहाँ पे है। देखिए समस्याएं बहुत सारी हैं जो Naxalism का कारण बनती हैं। सरकार ने क्या इसके लिए कुछ स्टेप्स लिए हैं? जी हाँ, सरकार ने कुछ स्टेप्स लिए हैं, जैसे मॉडर्नाइजेशन ऑफ सिक्योरिटी, मतलब जैसे ब्लैक पैंथर कोबरा कंबाट फोर्स है, ये बस्तरिया बटालियन भी क्रिएट की गई है, इनको मॉडर्न टेक्नोलॉजी वाले जैसे नाइट विजन कैमराज वगैरह वो सब दिए गए हैं, तो मॉडर्नाइज किया जा रहा है, है ना, वो सारी चीज़ें हैं ताकि वो अच्छे से लड़ सके। कनेक्टिविटी की जा रही है, रोड वगैरह बनाए जा रहे हैं, मोबाइल टावर वगैरह लगाए जा रहे हैं, वो कनेक्टिविटी बढ़ाई गई है। सरेंडर पॉलिसी भी है, अगर कोई नक्सलाइट, अगर कोई नक्सल अगर सरेंडर करता है तो उसको दो तीन लाख रुपए वन टाइम पेमेंट दी जाती है, उसके बच्चों को स्कूल्स में फ्री एडमिशन कराया जाता है, उनको बुक्स वगैरह मिलती है, इस तरह की सुविधाएं कुछ उनको दी जाती हैं, एक दो घर का कमरा दिया जाता है उनको, वो टाइप की चीज़ें हैं। ठीक है, रोशनी स्कीम वहाँ पे चलाई गई है जिसके अंदर बच्चों को एजुकेशन दी जाती है, वीमेन एम्पावरमेंट किया जाता है, ट्रेनिंग की जाती है, वो सारी की सारी चीज़ें हैं ताकि लोग जो है वो मेन स्ट्रीम का पार्ट बन सकें, है ना। और एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट स्कीम भी चला रखी है जिसके अंदर कुछ डिस्ट्रिक्ट जो सबसे ज़्यादा इंपैक्टेड हैं उनको रिकॉग्नाइज किया गया है। अगर मैं स्टेप्स की बात करूं तो बहुत सारे स्टेप्स हैं, लेकिन जिसको कराना यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। लेकिन हाँ, ये कुछ कुछ ऐसी चीज़ें थी जो आपको पहले से आइडिया था, आपको मैंने थोड़ा सा रिफ्रेश करवा दिया है। अगर इस टॉपिक के पूरा डिटेल में जाना है तो आप थोड़ा गूगल कीजिए, आपकी जो, जो बेसिक बुक्स हैं, जो नोट्स हैं, आप उनको रेफर कीजिए, क्योंकि एडिटोरियल में काफ़ी कम चीज़ें दी हुई थी, लेकिन मैं अपने बियॉन्ड इस एडिटोरियल गया हूँ। और यही तो मज़ा है ना यार एनालिसिस करने का। अगर क्या मतलब है, देखिए न्यूज़ रीडिंग और न्यूज़ एनालिसिस में ही फ़र्क होता है। मोस्टली लोग क्या करते हैं, वो न्यूज़ रीडिंग करते हैं और न्यूज़पेपर पढ़ के निकल जाते हैं, कुछ सोचते वोचते हैं नहीं। हम करते हैं न्यूज़ एनालिसिस, न्यूज़पेपर से बियॉन्ड हम लोग जाते हैं, और इसलिए तो आप हमारे साथ बने हुए हो और इसलिए आप लोग एंजॉय भी करते हो इस चीज़ों को, हम भी एंजॉय करते हैं। चलिए जी, सो यही था आज का हमारा इंडियन, the sorry the Hindu का न्यूज़पेपर एनालिसिस। कुछ खबरें हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ी जो आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आप हमारे साथ बने रहिए। अगर आपको वीडियो ठीक ठाक लगता है तो लाइक कर दिया करो यार, कमेंट सेक्शन में बताया करो, अपना फीडबैक दिया करो, कुछ चीज़ें जो हम इंप्रूव कर सकते हैं, क्या करना चाहिए, कुछ चीज़ें जो आपको अच्छी लगती हैं आप वो भी कीजिए, अप्रिसिएशन भी ज़रूरी है, है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। तो मैं यहाँ से साइन आउट करता हूँ। Thank you very much, all the best and जय हिंद।